हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो कुकिंग विद गिर्जा, आज मैं आप लोग के लिए छोली की एक और रेसिपी लेकर आई हूँ, यह रेसिपी केरला से है, वहाँ पर इस रेसिपी को कॉकनेट ग्रेवी के साथ बनाया जाता है, और जो की बहुती टेस्टी लगता है, और इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकोन को दबाना मत भूलिए जिससे की आपको सारे नोटिफिकेशन्स मिलते रहेंगे, तो लेट स्टार्ट, का पेस्ट रेडी करेंगे, इसके लिए मैं यहाँ पर एक जार में कॉकनेट ले यह फ्रेश कोकनट है, इसे मैंने ग्रेट कर लिया है, और इसमें जाएगा सौंफ, यहाँ पर मैंने 2 टेबल स्पून सौंफ लिया है, इसी से करे का फ्लेवर आएगा, और फ्रेश कोरियंडर, इसमें थोड़ा सा पानी ताल के हम इसे बढ़ी आसा पेस्ट रेडी कर लें है, छोले में सौल्ट डाल की और थोड़ा सा हाफ टीश्पून मैंने इसमें सोडा डाला है, और इसे अच्छी तरह से इस तरह से बॉयल कर लेना है, अब इसी छोले में हमने यहाँ पर एक प्याज लिया है, उसका आदा पाट हम इसमें डाल देंगे, और हरी मिर्ची, जिंजर, और गार्लिक, इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, इसे एक साइड में रख देंगे, मिक्स करके, पैन हमने गरम करने रख दिया था, इसमें ओइल डाल देंगे, जिसे ही ओइल गरम हो जाता है, इसमें हम डालेंगे, मस्टर्ड सीड, इसे स्प्लेटर होने देते, मस्टर्ड हो गया है, इसमें बचा हुआ अनियन हम डाल देंगे, और इसे गॉल्डन कलर आने तक फ्राइ करेंगे, प्याज हो गया है, इसमें जाएगा, धनिया पावडर, मिर्ची पावडर, और हल्दी पावडर, इसे थड़ी दर ट्राइ करेंगे, उसके बाद हम इसे डालेंगे, टोमेटो पेस्ट, यहाँ पर मैंने टोमेटो पेस्ट करके रखा है, इसे डाल देंगे, मसालों को टोमेटो के साथ में ओयल सेपरेट होने तक फ्राइ कर लेंगे, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, मसाला अच्छे से प्राई हो गया है आप देख सकते हैं अब हम इसमें एड करेंगे छोले जिसमें हमने प्याज हरी मिर्ची अद्रक प्लसुन को मिक्स करके रखा था एक बार इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसमें ग्रेवी के लिए थोड़ा हम पानी डालेंगे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे साथ आप इसमें नमक भी टेस्ट कर लीजिए अगर नमक कम लगता है तो आप डाल सकते हैं क्योंकि हमने चोले बॉयल करते इसमें सॉल्ट एड़ किया था थोड़ा सा पानी हम और डालेंगे क्योंकि ग्रेवी काफी थिक लग रही है इसे हम क्लोज कर देंगे और जैसे ही इसमें बॉयल आ जाता है गैस को सिम करेंगे और तीन से चार मिनिट तक इसे कुखोने देंगे इसे क्लोज कर लेतें क्लोज कर देतें से चलिए चक कर लेतें इसे कुखोते होते चार मिनिट हो गया है इसमें जो भी हमने प्याज हरी मिर्च सब डाला था वो भी कुखो गया है इसके साथ में अब हम इसमें डाल देंगे और कोकनट दैनिया और सौफ का पेस्ट जो हमने किया था उसे हम डाल देंगे ये काफी थिक है तो इसे मैं पतला करने वाली हूँ इसे मैं इस बाउल में डालूँगे और इसे थोड़ा सा पतला कर लेंगे पानी डाल के इसमें थोड़ा पानी डालेंगे इस पेस्ट को इसमें डाल देंगे चितरे से मिक्स करेंगे इसे कोगनट पेस्ट डालने के बाद हमने इसे दो मिनिट तक कुक करना है उसके बाद हमारा कारी जो है वो रेडी हो जाएगा यह बहुत ही डिफरेंट फ्लेवर है इस करी का क्योंकि हमने इसमें सॉंफ एड किया है और कोई भी हम इसमें साबुत गरम मसाला नहीं डाल रहे हैं थोड़ा साम लास्ट में इसमें गरम मसाला पावडर डालेंगे इसे दो मिनिट बॉयल होने देंगे सबसे लास्ट में हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे यह करे रेडी है इस कर्छी को आप टिम अप कर सकते हैं बॉयल ड्राइस के साथ में और चपाती पर ठा किसी के साथ भी आप इसे शर्फ कर सकते हैं बहुत ही टेस्टी करी है इसमें थोड़ा सा सबसे लास्ट में हम धन्यापति एड़ करतेंगे और इसे क्लोज करतेंगे ग्यास को हम बंद कर देते हैं करे रेडी है इसे डिशाउट कर लेंगे आपने देखा छोले बनाने का एक और नया तरीका तो आई होप कि आपको आज की रेसिपी जरूर पसंद आई होगी आप लोग इसे ट्राइज जरूर करें और मुझे अपने आन बहुत जरूर शेयर किया करें कमेंट सेक्शन में अगर आपकी कोई रेसिपी की डिमांड है त कमेंट सेक्शन में मैं आप तक जरूर वो रेसिपी पहुंचाऊंगी अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई तो इसे लाइक शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्यू सो मच